अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम उन साउंड्स के बारे में बात करेंगे जो दो अल्फ़ाबेट के कॉम्बिनेशन से बनती हैं। मसलन सी एच जो है च की साउंड निकालता है, तो हम देखते हैं कि इससे कौन से अल्फाज शुरू होते हैं। जैसे ये है chips, वर्ड chips, तो च की साउंड सी एच मिलके निकालते हैं। फिर यह चिक, चिक के शुरू में भी च सी एच आता है। और अब हम वो वर्ड्स देखते हैं जिनके एंड में आता है, जैसे much, I love you this much, बहुत ज़्यादा much का मतलब होता है। और इसी तरह ईच, ईच के एंड में च की साउंड आ रही है जिसका मतलब होता है हर एक। और ईच होल्डिंग डिफरेंट टॉय, हर बच्चे ने एक फ़र्क तरह का खिलौना पकड़ा हुआ है। उसके बाद हम देखते हैं पी एच मिलके फ की साउंड निकालते हैं, तो इनसे देखते हैं कौन कौन से वर्ड बनते हैं। photo, आप अपने मोबाइल से photo लेते हैं तो photo में पी एच आता है। उसके अलावा चांद की डिफरेंट फेजेस होती हैं, फेज आप देखें पी एच मिलके एफ की साउंड निकाल रहा है। इस तरह graph के एंड में पी एच आता है, आप इस तरह के graph बना के कोई चीज़ बताते हैं लोगों को। और फिर है thank, टी एच थ की साउंड निकालता है मिलके। जैसे है thick, thick book, आ एक मोटी किताब। और ये क्या है thank, thank you, thank जब आप किसी को कहते हैं शुक्रिया अदा करते हैं तो ये भी टी एच से शुरू होता है। फिर है एंड पे आ रहा है bath, bath के एंड में टी एच आता है जब आप भी bath लेते होंगे। और math सारा जो नंबर का खेल है तो math में टी एच एंड में आता है। इसी तरह एस एच मिलके श की साउंड निकालते हैं, तो हम इससे देखते हैं कौन से वर्ड बनते हैं। जैसे ship, बहरी जहाज़ को कहते हैं जो समुंदर में चलता है। और ये है शेप, ट्रायंगल, राउंड और स्क्वायर। और अब हम देखते हैं fish के एंड में एस एच आता है, शीन की साउंड आती है, fish पानी में पाई जाती है। और wish, कोई ख्वाहिश करना, मेक अ wish, बचपन में कहानियाँ सुना करते थे कि अलादीन का चिराग से जिन निकलता है जो पूरी करता है wish को। तो इस video को शेयर करें, लाइक करें। Thank you for watching.